नमस्कार दोस्तों, मैं स्वाकत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में दोस्तों आम तोर पर हिंदू धर्म के लोग घर में मकडी का जाना लगना अशुब मानते हैं ये जीवन में उलजनों के बढ़ने की ओर संकेत करता है मगर इसके साथ कुछ ऐसी मान्यताई भी है कि विशेश परिस्थितियों में मकडी का दिखना शुब भी माना जाता है क्या आप ये बात जानते थे? शायद नहीं आज के इस पाकेज में मैं आपको यही बताऊंगी कि मकडी का कब दिखना होता है शुब और कब दिखना होता है अशुब सुभ उठने के बाद मकडी यदि किसी स्थान पर उपर की ओर चड़ते हुए दिखे तो इसे अपनी तरक्की का संकेत समझिएगा अगर ऐसे ही उपर चड़ते हुए मकडी सपने में भी दिखाई दे तो ये भी शुब होता है मकडी के जाले में यदि आपको अपने नाम के अक्षरों की आकरती जैसी चवी दिखे तो इसे भी आप शुब मान सकते हैं माना जाता है कि ऐसा दिखने पर आने वाले दिनों में आपको कोई बड़ा लाप या अच्छी खबर मिल सकती है अगर आप मकडी को अपनी धुन में जाल बुनते हुए देखें तो ये भी एक अच्छाई की ओर इचारा करता है ऐसा होने पर आपको अपने ओफिस या व्यवसाय में सफलता मिल सकती है वहाँ आपकी प्रशन सा हो सकती है ऐसा सपनों में भी दिखना शुब माना जाता है लेकिन दोस्तों मकडी अगर आपको कहीं काट ले तो ये स्वास्थे की द्रिश्ची से भी अशुब है और जियोतिश के आधार पर भी ये अशुब संकेत होता है माना जाता है कि ऐसा होने पर आपकी किसी रिष्टेदार से आपकी संबंध खराब हो सकते है अगर आपको कहीं बहुत सारी मक्षियां एक साथ दिखाई दें तो आपको सचेत हो जाना चाहिए ऐसा होना इस बात का संकेत है कि कोई आपके खिलाफ साजिश कर रहा है अगर कहीं आपके कपड़ों पर मक्डी चड़ जाए तो समझ लीजिए कि आपको कहीं से नए वस्त्र मिल सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर आपको अपने सपने में मक्डी नीचे गिरते हुए दिखाई दे तो ये अच्छा शगुन नहीं है आपका कोई बहुत अपना आप से दूर हो सकता है तो दोस्तों हमारी बताई हुई इन बातों का जरूर ध्यान रखें अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें